हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि Small cap और Mid Cap में क्या करना है। सोशल मीडिया पे एक ट्रेंडिंग सा बना हुआ है कि Small cap और Mid Cap में क्या करना है। सेबी की गाइडलाइन आई थी कि Small cap और Mid Cap जो है ओवरबॉट जोन में है और इसके लिए एक मार्केट में फॉल आया था, उसके अगले दिन रिकवरी हुई। फिर जो है सेबी के हिसाब से हर म्यूचुअल फंड को stress test करना था। मैं आपको बता दूं stress test क्या होता है। Stress test जो है इसमें हम देखते हैं कि अगर किसी कंपनी को, किसी पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड कंपनी को अगर आपका 25% या 50% पोर्टफोलियो बेचना हो तो अपने कितने दिनों में बेच देगी। तो अलग-अलग म्यूचुअल फंड कंपनियों ने बताया कि इतना दिन मुझे लगेगा अपना 25% और 50% शेयर्स बेचने में। बेसिकली stress test के बाद मार्केट में एक फॉल आया। अब हम बात करते हैं कि हमें Small cap और Mid Cap में क्या करना है। सबसे पहले अगर हम वैल्यूएशन की बात करें तो वैल्यूएशन अभी हाई है, तो अगर आपने अभी तक इसमें इन्वेस्ट नहीं किया है तो आप इस मार्केट से अभी दूरी बना के रख सकते हैं और वेट एंड वॉच कीजिए। अगर ऑलरेडी आप इसमें Small cap और Mid Cap में इन्वेस्टेड हैं तो सबसे पहले आप सोचिए कि आपने जो Investment की थी वो कितने सालों के लिए की थी। जैसे मेरी बात की जाए तो मैंने लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्ट किया था, तो जो फॉल हुआ है Small cap Mid Cap में उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो मैं लंबे समय के लिए इसे होल्ड करूँगा। अब हम बात करते हैं अगर आपने Investment नहीं किया है और आप Investment करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या करना है, आपको लमसम पैसे इसमें नहीं डालने, क्योंकि Mid Cap Small cap में थोड़ा सा पैनिक सिचुएशन बना हुआ है, तो लमसम पैसा डालना सही नहीं होगा। अगर आप पैसा डालना चाहते हैं तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है और आप इसमें जो है एस I P कर सकते हैं। जब भी मार्केट गिरे आपको 10% 20% जो भी आपके अमाउंट का है उसमें उतना डाल सकते किसी भी पर्टिकुलर शेयर्स में। लेकिन पैसा डालने से पहले Small cap Mid Cap में पैसा डालने से पहले आप डिसाइड कीजिए कि आप जो है इस पर्टिकुलर अमाउंट को जो भी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उस पर्टिकुलर अमाउंट को कितने सालों के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं। आपको इन्वेस्ट उसी में ही करना है। आप पहले कंपनी को आइडेंटिफाई कीजिए कि कौन-कौन सी कंपनियां अच्छी हैं और उसी ही कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए। आप रैंडमली किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट मत कीजिए, सिचुएशन थोड़ा सा पैनिक ही है। अगर आप मुझसे जानना चाहते हैं जो है कौन-कौन से स्टॉक अच्छे हैं तो आप मेरे सोशल मीडिया के अदर प्लेटफॉर्म पे जुड़ सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फाइनली मैं समराइज कर देता हूँ। था मेरा मकसद ये था कि आपको समझाना कि Mid Cap Small cap में इन्वेस्ट करना है कि नहीं। तो अगर आप इन्वेस्टेड नहीं हैं तो आप एस I P कर सकते हैं और वेट एंड वॉच कर सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो और आपने एग्जिट नहीं किया है तो आप वेट एंड वॉच कीजिए और ये मार्केट स्लोली स्लोली रिकवर होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड मेम्बर के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.